नवजोज सिंग सिद्धू आम आदमी पार्टी में शामिल ट्विट कर बताया कि पार्टी ने मेरा काम पहचाना पंजाब में राजनीति घमसान के बीच नवजोज सिंग सिद्धू की और से किये हुए एक ट्विट पर सबकी निगाहिटी की हुई है ट्विट के बारे में बात करने से पहले आपको बता दे कि नवजोज सिंग सिद्धू ने कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के पद से स्तीफा रे दिया है जिससे राजनीतिक सियासत गर्माई हुई है नवजोज सिंग सिद्धू के स्तीफे की पीछे की वज़ा अभी पूरी तरह से साफ नहीं हो पाई इस भी सिद्धू की ओर से किया हुए ट्विट लोगों के बीच चर्चा का विशेप बना हुआ है दरसल नवजोज सिंग सिद्धू ने आम आदमी पार्टी की तारीफ में ट्विट किया था जिसके बाद अब ऐसे कयास लगाई जा रहे हैं कि सिद्धू आप पार्टी में शामिल हो सकते हैं नवजो सिंग सिद्धू ने टूइट करते हुए लिखा था कि हमारे विपक्षी आपने हमेशा पंजाब के लिए मेरे विजन और काम को पहचाना है 2017 से पहले की बात हो बेयादवी, ड्रॉक्स, किसानों के मुद्दे, ब्रश्टाचार और बिजली संकट का सामना पंजाब के लोगों ने किया और इन मुद्दों को मेरे द्वारा उठाया गया आज जैसा कि मैंने पंजाब मॉडल पेश किया, ये फ़र्श ट्रेकी वे जानते हैं वास्तम में पंजाब के लिए कौन लड़ रहा है मेडिया रिपोर्स के मुताबिक पिछले काफी समय से ऐसी चर्चाय चल रही है कि कॉंग्रस मेता नवजोस सिंग सिद्दू पर आम आदमी पार्टी की नजर है दरसल पंजाब विधान सबाच चुनाव में आम आदमी पार्टी भी चुनाव लड़ने वाली है ऐसे में पार्टी को एक मजबूत दावेदार की तलाश है और सूतरों की माने तो पार्टी को नवजोस सिंग सिद्दू में वैदावेदार नजर आ रहा है वही नवजोज सिंग सिद्धू के स्तीफे के बाद आप पार्टी के लिए रास्ते और भी जादा साफ होते दिखाई पड़ रहे हैं हालकि पंजाब के वर्तमान मुख्य मंत्री चरंजीत चन्नी नवजोज सिंग सिद्धू को मनाने की भी पूरी कोशिश करेंगे